आजकल आपने ये special तरह के विनेगर का बहुत अधिक मात्रा में प्रचार होते हुए सुनाई होगा इसका नाम है apple cider vinegar यह आजकल बहुत चर्चा में है क्योंकि इसके फाइदे भी बहुत ज्यादा है लोग इसे कई हद तक हर तरह के उपचार के लिए इस्तमाल करने लगे हैं यहां तक के heart blockage निकालने के लिए भी यूज किया जाते हैं जहां पर आपको लाखोस रुपय सर्जरीज में खर्च करने पड़ते हैं जो आपके होश उड़ा देंगे तब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लीटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आज काई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले 50》 यहिस्टेंड्रफ सप्रें मांगड में कई तरह कें एंटीडंड्रफ शैंपूज पाई जाते हैं जिन में हामफुल कैमिकल्स पाई जाते हैं यह तेंड्रफ के साथ आपके बाल भी खता देता लेकिन अगर आप धेंट्रफ से चुटकारा नहीं पाते तो आपके बल वैसे भी जड़ जाते हैं तो अगर हम आपसे ये कहें कि हमारे पास इसका कुद्रती इलाज है तो जी हाँ दोस्तों एपल सिडर विनेगर से आप ये स्प्रे मिन्टों में बना सकते हैं और इसे यूज करना भी आसान है एक चौता है यादि की वन फोर्थ कप पानी में एक चौता है एपल सिडर विनेगर डाले और बस बन गया आपका स्प्रे साधरन शैंपू के बाद आप अपने बालों पे स्प्रे करके लगा दे और पंदरा मिनित के बाद दो दे हफ्ते में दो बार ये करके देखे और डेंड्रफ से चुटकारा पाईए गले की खराश मिटाता है आपका जब आवास बैठ जाता है और अगर आपका काम ही बात करने वाला है तो यह आपके लि रिसेप्शनर्स और खास करके आजीर्ज या सिंगर्स के लिए इन उसका जादू जैसा काम करता है एक टेबल स्पून एपल सिडर विनेगर में एक टेबल स्पून काली मीरी पाउडर डाले तीन चमठ शहट डाले मिलाए और हलके गरब पानी के साथ पीते रहें जब तक सबल छोई वरकिनि अदर सब्स्राइर आपक के पाऊं और जूतों की दुरगंद को कम करती है अगर अगर आपके के पैलों से और जूतों से बहुत ज्ञता बटबू आती है और किसी रूम में आते ही दूरगन की वज़ा से लोग आप से दूर दूर जाते हैं तो ये नुसका आपकी समस्या का हल है बच्चों के बेबी वाइपस लो जिसमें कोई सेंट नहीं लगा हो ऐसे बेबी वाइपस को ले और एक पैकेट में डाले और उसमें एक टप अपल सिनर विनेगर डाल दे आपको ये पैकेट को फ्रिज में रखना है और दूसरे दिन से आपको जब जब दुर्गन हताना हो आपके पैरों से या जूतों से सिर्फ वाइप लेके अच्छे से पोच दे और दुर्गन का यह तो दोस्तों यह तो थे कुछ अद्बुद लुसके जो शायद आपको इतन सब्सक्राइब कीजिए और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों धन्यवाद